स्वागत है आप सभी का प्रश्नकाल में। नमस्कार, मैं हूं Preeti Singh, मेरे साथ हैं हमारे संसदीय मामलों के संपादक Arvind Kumar Singh. प्रश्नकाल में आपके सामने हम एक बार फिर अतारांकित प्रश्नों में से कुछ प्रश्नों को चुनकर लाए हैं जो कि जनहित और लोकहित से जुड़े हुए हैं। और अतारांकित प्रश्न हम इसलिए लेकर आते हैं आपके सामने क्योंकि जो अतारांकित प्रश्न होते हैं जिन्हें प्रश्नकाल के दौरान संसद सत्र में सांसद पूछते हैं, ऐसे प्रश्नों का जवाब लिखित रूप में दिया जाता है, इसलिए ऐसे प्रश्नों की जानकारी भी आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। तो आइए आज के प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। जो पहला अतारांकित प्रश्न आज हमने लिया है वो है अरविंद जी, मछुआरों के लिए सेना में विशेष रेजिमेंट। और इसके आगे भी जो सवाल है वो आ, काफ़ी सवाल हमारे आज रक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। तो पहला सवाल है मछुआरों के लिए सेना में विशेष रेजिमेंट, विशंबर प्रसाद निषाद जी का सवाल है, इसका उत्तर क्या है?
हाँ बिल्कुल, ये सेना में ये जो रेजिमेंट का, मछुआरों के लिए रेजिमेंट का मतलब है, ये जो है एक समुदाय के आधार पर रेजिमेंट बनाने की मांग, क्योंकि अब अगर आप अगर आपने देखा होगा तो इस बीच में कई तरह के ऐसे सवाल आए हैं जिसमें किसी इलाके के बारे में रेजिमेंट बनाने की मांग की गई हो, जैसे हिमाचल के लिए, मतलब हिमा हिमाचल प्रदेश के लिए भी एक रेजिमेंट की मांग की गई है। उसके बाद जो है कर्नाटक रेजिमेंट की बात की गई है, और उसी के तरह से कई जातियों के, अभी जैसे कि अगर आप देखेंगे तो मुख्य रूप से जो है जो हरियाणा का रेवाड़ी इलाका है जहाँ यादव लोग ज़्यादा हैं, तो उन्होंने अपने लिए भी एक रेजिमेंट जो है रेवाड़ी के लिए भी उधर, क्योंकि काफ़ी लोग सेना में भी हैं, तो उन्होंने मतलब यादव रेजिमेंट की भी मांग की गई है, कुछ ऐसे रेजिमेंट की। और मांग क्यों की गई है? क्योंकि आज़ादी के पहले कई जातियों के नाम पर रेजिमेंट रही हैं अगर आप देखेंगे, और अभी भी ऐतिहासिक तौर पर वो कायम तो हैं वो, लेकिन वो सब मिश्रित हो गई हैं। जैसे सिख रेजिमेंट है, राजपूत है, जाट है, और यहाँ तक कि जो है महार रेजिमेंट है, जो ये सारी रेजिमेंटों में आज़ादी के बाद ये तय किया गया कि ऐसे रेजिमेंट जातियों के नाम पर नहीं होंगे, क्षेत्र के नाम पर नहीं होंगे, और जो इस तरह के रेजिमेंट बन गए हैं वो ऐतिहासिक तौर पर तो कायम रहेंगे वो, लेकिन उनमें जो है मिश्रित होंगे वो। ऐसा नहीं है कि मतलब जाट रेजिमेंट होगा तो उसमें केवल जाट लोग होंगे या राजपूत रेजिमेंट है तो राजपूत होंगे, ये सब नहीं है। तो इसका जो जवाब दिया निषाद जी ने, सवाल ही पूछा है कि क्या सरकार बाढ़ और समुद्री तूफानों से निपटने के लिए सिख रेजिमेंट या दूसरी रेजिमेंटों की तर्ज पर मछुआ रेजिमेंट नाम से जन्मजात मछुआरों की एक अलग रेजिमेंट बनाने विचार कर रही है। तो सरकार ने ये कहा इसका जवाब कि ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है, मतलब मछुआरों के लिए कोई रेजिमेंट नहीं बननी है। और इस विषय पर जो सरकार की नीति है वो है कि किसी भी वर्ग, संप्रदाय, क्षेत्र या धर्म पर विचार किए बिना सभी भारतीय नागरिकों की सेना में भर्ती की जा सकती है, वो सभी उसके पात्र हैं जो। और आज़ादी के बाद सरकार की ये नीति रही है कि वर्ग, संप्रदाय, धर्म या क्षेत्र के आधार पर कोई भी नई रेजिमेंट ना बनाई जाए।
और इसके अलावा जो जवाब में सरकार ने ये कहा कि भारतीय सेना में भर्ती होने के लिए सभी वर्गों को न्याय संगत अवसर प्रदान करने के लिए जो भी कदम उठाए जा सकते हैं वो उठाए जा रहे हैं। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो सीधे सीधे सरकार ने कह दिया है कि इस तरह से समुदाय, वर्ग, जाति के आधार पर जैसे भर्ती कोई नहीं होने वाली है। अब अगला सवाल जो है भर्ती से संबंधित ही है प्रीति। ये पूछा जो आर्म्ड फोर्सेज है, हमारे तीनों बल हैं, सेना, नौसेना और वायुसेना, उनमें काफ़ी संख्या में रिक्तियां हैं। तो अगर आप ये देखेंगे तो उनकी जो कितनी स्वीकृत नफरी या जो इसको कहिए संख्या बल कितना है और कितनी रिक्तियां हैं, जो क्या स्थिति है प्रीति?
जी, इसे लेकर जो सवाल किया है हिशे लांगचुपा जी ने, उन्होंने पूछा है कि क्या सशस्त्र बलों में तीनों स्कंदों में यानी नौसेना, वायुसेना और तीनों सेनाओं को मिलाकर बहुत सारी रिक्तियां हैं, अगर हाँ तो अलग अलग कितनी रिक्तियां हैं और क्या कारण है और जल्दी से जल्द इन्हें भरने के लिए क्या किया जा रहा है, इसका विवरण दिया है रक्षा मंत्रालय में राज्य मंत्री श्रीपद येसो नाइक ने। उन्होंने यहाँ पर आंकड़े दिए हैं और बताया है कि तीनों सेनाओं की स्थिति बताई है। यहाँ पहले उन्होंने बताया है तीनों सशस्त्र सेनाओं में अफसरों की जो संख्या है <clears throat> उनका सेनावार ब्यौरा क्या है, और इसमें आपको बता दें A M C, A D C और एम एन एस को छोड़कर यह ब्यौरा दिया गया है अफसरों का। सेना में बताया है उन्होंने एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक की स्थिति के अनुसार जो अधिकृत संख्या है वो है पचास हज़ार तीन सौ बारह। इनमें से जो भरी हुई संख्या है वो है बयालीस हज़ार नौ सौ तेरह। तो कमी कितनी हो गई सेना में? एक एक दो हज़ार उन्नीस की स्थिति के अनुसार सात हज़ार तीन सौ निन्यानवे कमी है। नौसेना की बात करें तो ये स्थिति बताई गई है इकतीस मई दो हज़ार उन्नीस तक की स्थिति। इसमें जो अधिकृत संख्या है या नफरी शब्द का इस्तेमाल होता है, अधिकृत जो संख्या है ग्यारह हज़ार पाँच सौ सत्तावन है अफसरों की, और इनमें से जो भरी हुई संख्या है दस हज़ार बारह है, तो कमी है अभी एक हज़ार पाँच सौ पैंतालीस की। अब वायुसेना पर आए तो ये एक जून दो हज़ार उन्नीस तक का आंकड़ा है, उसकी स्थिति के अनुसार बारह हज़ार छः सौ पच्चीस अधिकृत संख्या है। इनमें से धारित नफरी या कहें जो संख्या जो भरी हुई है वो बारह हज़ार एक सौ बयालीस है, कमी यहाँ पर है चार सौ तिरासी की। तो ये अफसरों को लेकर आंकड़ा दिया है। इसके बाद जो तीनों सशस्त्र बलों में अफसर रैंक से निचले कर्मी हैं, निचले रैंक के कर्मी हैं जी, वायुसैनिक, नौसैनिक और सेनावार, उसकी संख्या बताई है।
फौजी जिनको हम कहते हैं,
सेना में एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक की स्थिति के अनुसार जो अधिकृत संख्या है वो है बारह लाख तेईस हज़ार तीन सौ इक्यासी। इनमें से जो भरी हुई संख्या है वो है ग्यारह लाख पचासी हज़ार एक सौ छियालीस। और यहाँ पर इन्होंने बताया है ये जो आंकड़ा है ये सत्रह, ये ए पी एस अनियमित, जे सी ओ और अन्य रैंक को छोड़कर ये आंकड़ा बताया गया है। तो यहाँ कमी जो आ रही है सेना में एक एक दो हज़ार उन्नीस की स्थिति के अनुसार वो है अड़तीस हज़ार दो सौ पैंतीस। नौसेना की बात करें इकतीस मई दो हज़ार उन्नीस की स्थिति के अनुसार चौहत्तर हज़ार छियालीस अधिकृत संख्या है, जिनमें से धारित या भरी हुई संख्या है सत्तावन हज़ार दो सौ चालीस। यहाँ कमी है सोलह हज़ार आठ सौ छः की। वायुसेना में एक जून दो हज़ार उन्नीस की स्थिति के अनुसार चौदह हज़ार माफ़ कीजिएगा एक लाख बयालीस हज़ार नौ सौ सत्रह अधिकृत संख्या है। इनमें से जो भरी हुई रैंक है वो है एक लाख उनतीस हज़ार चौरानवे और जो कमी यहाँ पर है वो तेरह हज़ार आठ सौ तेईस की है। और इसमें यहाँ पे ये भी बताया वायुसेना में जो तेरह हज़ार आठ सौ तेईस कमी बता रहे हैं, तो यहाँ इन्होंने आंकड़ा दिया है कि इसके अतिरिक्त दस हज़ार चार सौ छियासी प्रारंभिक प्रशिक्षु विभिन्न प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण भी प्राप्त कर रहे हैं। ये वायुसेना को लेकर ये भी उन्होंने क्लियर किया। आगे उन्होंने बताया है कि सशस्त्र बलों में जो रिक्तियां हैं वो सेवानिवृत्ति, समय पूर्व सेवानिवृत्ति और हताहतों और घायलों के कारण आई कमी का परिणाम होती हैं। सशस्त्र बलों में भर्ती एक सतत प्रक्रिया है जो लगातार चलती है और इस कमी को दूर करने के लिए कई उपाय भी करे हैं जो कमी ना हो आ, किसी भी पोस्ट पर। इनमें सतत रूप से छवि सुधार, करियर मेले, प्रदर्शनों में भागीदारी और चुनौतीपूर्ण और संतोषप्रद करियर अपनाने से होने वाले लाभों के प्रति युवाओं में ज़्यादा से ज़्यादा जागरूकता पैदा करने के लिए तमाम प्रचार अभियान भी चलाए जाते हैं। और प्रोन्नति की संभावनाओं में सुधार, आकर्षक वेतन पैकेज, खतरों और मुश्किलों के लिए बेहतर क्षतिपूर्ति, विवाहितों के लिए आवास परियोजना के जरिए अतिरिक्त परिवार आवास आदि सशस्त्र बलों में करियर को और अधिक आकर्षक बनाने के लिए इन सभी लेवल पे अलग अलग कदम भी सरकार के द्वारा उठाए जाते हैं। तो ये यहाँ पर उत्तर दिया गया है। अब अगला प्रश्न भी रक्षा क्षेत्र से ही जुड़ा हुआ है, सांसदों के लिए, लेकिन ये थोड़ा दिलचस्प सवाल भी है। आ, सांसदों के लिए सेना के डिस्पोजेबल वाहनों की खरीद, अजय प्रताप सिंह जी ने ये सवाल किया। ये सवाल है क्या, इसका मतलब क्या है और उत्तर क्या है?
ये हाँ प्रीति, ये सवाल हमने क्यों लिया है ये भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि जो आम लोग हैं आ, मतलब ख़ास तौर पर वो इस बात को नहीं जानते कि हमारे संसद सदस्यों को भी ये सुविधा मिली हुई है कि जो सेना के जो डिस्पोजल वाले व्हीकल हैं, जिनकी काफ़ी उम्र होती है, अगर आप देखेंगे तो उम्र काफ़ी होती है, वो वाहन चूँकि बहुत अच्छे डिसिप्लिन तरीके से वो रखे भी जाते हैं, मेंटेन अच्छे रखे जाते हैं, तो जो जीपें हैं उनकी या मोटरसाइकिलें वगैरह है उसके लिए सांसद अधिकृत हैं। हालांकि अब जो एक नया दौर आया है, जब बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियां आ गई हैं पूरी बाज़ार में, तो अब पहले जैसा उत्साह नहीं है इनमें, लेकिन इसके बावजूद तमाम सांसद हैं जिनका अपना रिमोट इलाकों में रहते हैं, गांव के इलाकों में रहते हैं, वो अपने उपयोग के लिए ऐसे वाहनों को ख़रीदते हैं। तो अजय प्रताप सिंह जी ने सवाल जो पूछा था, उन्होंने ये पूछा कि पिछले दो सालों का आंकड़ा दीजिए कि कितने सांसदों ने आर्मी से डिस्पोजल जो वाहन है उनको ख़रीदने के लिए आवेदन किया था और कौन कौन से डिपो से इनको ख़रीदा गया है। ये जो जवाब है ना, ये बहुत दिलचस्प इस मायने में है कि आंकड़ा ये बताता है कि दो हज़ार सत्रह और अठारह में कुल छत्तीस सांसदों ने, मतलब ये छत्तीस सांसदों ने सेना के डिस्पोजल वाहनों के लिए खरीदने के लिए आवेदन किया था और इन सबको जो है आवेदन के अनुसार जो है उपलब्ध करा दिए गए हैं। अब इनमें से ग्यारह सांसदों को जो मेरठ का डिपो है उनका वहाँ से दिया गया है, पंद्रह को जो आयुध डिपो आवडी है वहाँ से आवंटित किया गया है और तीन को जो केंद्रीय आयुध डिपो छिवकी है जो कि इलाहाबाद में पड़ता है वहाँ से आवंटित किए गए हैं और दो सांसदों को केंद्रीय आयुध डिपो बम्बई से आवंटित किए गए हैं। दो ऐसे हैं जिनको बख्तरबंद लड़ाकू वाहन डिपो खिड़की जो है यहाँ से आवंटित किए गए हैं और इस तरह से एक एक सांसदों को, एक जोधपुर में है एम बी ओ डी उत्तरी कमान वाहन डिपो और उधमनगर और वाहन डिपो पानागढ़ में एक एक सांसद को ये दिया गया है। तो ये कहा गया कि इन सांसदों को वाहन वहीं डिपो में मिल गए हैं जहाँ के लिए उन्होंने अनुरोध किया था, क्योंकि सांसदों के कहना कि उनको दिल्ली के बजाय जैसे कोई मेरठ में चाह रहा है, कोई अगर बाहर चाह रहा है तो उसको उसी हिसाब से वाहन मिलते हैं। लेकिन ये अपने आप में एक दिलचस्प व्यवस्था है। हालांकि मैं देख रहा हूँ कि प्रीति, जो नब्बे के दशक में जो सांसदों में उत्साह रहता था, काफ़ी सांसद खरीदते थे इसको वो, और जो हथियार भी काफ़ी खरीदते थे। जैसे मैं यहाँ दर्शकों को बताऊँ कि हथियार भी जो है वो लोग खरीदते हैं। तो मुझे लग रहा है प्रश्नकाल अब समापन की ओर है, लेकिन एक बड़ा दिलचस्प सवाल है, इसका जवाब जो है प्रीति, चाहे तो अगर समय ना हो तो संक्षेप में दीजिएगा, कि जो खेलों से संन्यास ले चुके व्यक्ति होते हैं उनका इस देश के आ, मतलब देश के आ, एक तरह से कहिए कि गरिमा को, गौरव को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। क्या उनके व्यक्तियों को वैसे व्यक्तियों के अनुभवों का लाभ ले रही सरकार खेलों में? Professor M V Rajiv Gowda ji का सवाल है, क्या क्या जवाब है?
जो एम वी राजीव गौड़ा जी ने सवाल किया है वो दो भाग में किया है। पहला भाग उन्होंने ये पूछा है कि विभिन्न खेलों या कहीं क्रीड़ाओं से संन्यास ले चुके खिलाड़ियों के पेंशन में वृद्धि करने के लिए मंत्रालय द्वारा शुरू की गई नीतियों का ब्यौरा क्या है और इनके अनुभवों का उपयोग करने के लिए और उन्हें रोके रखने के लिए लागू किए जा रहे अनुभव अभिनव उपायों का ब्यौरा क्या है। युवा कार्यक्रम और खेल राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार किरेन रिजिजू ने इसका उत्तर दिया। उन्होंने बताया कि जो मेधावी खिलाड़ियों की पेंशन के लिए खेल निधि की स्कीम है, इसके अंतर्गत खिलाड़ियों की पेंशन को एक चार दो हज़ार अठारह यानी एक अप्रैल दो हज़ार अठारह से दुगना कर दिया गया है इनकी पेंशन को, और धनराशि दुगना करने के बाद जो है वो इस प्रकार है। श्रेणी है इसमें अलग अलग चार और इन पांच श्रेणियां हैं। ओलंपिक खेलों या फिर पैरा ओलंपिक खेलों में जो पदक विजेता है उनकी मासिक पेंशन अब हो गई है बीस हज़ार रुपये। ओलंपिक और एशियाई खेलों खेल विधाओं में विश्व कप या विश्व चैंपियनशिप जो कि चार साल में एक बार आयोजित की जाती है, इसमें जो स्वर्ण पदक विजेता है चौदह हज़ार रुपये, माफ़ कीजिएगा सोलह हज़ार रुपये इनके लिए है। और जो ओलंपिक और एशियाई खेल विधाओं में विश्व कप में रजत और कांस्य पदक विजेता है उनकी चौदह हज़ार रुपये है। अब जो एशियाई राष्ट्रमंडल खेलों या पैरा एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता है उनकी चौदह हज़ार रुपये है। साथ ही एक और श्रेणी के अंतर्गत जो एशियाई राष्ट्रमंडल खेलों, पैरा एशियाई खेलों में रजत और कांस्य पदक विजेता है उनकी बारह हज़ार रुपये मासिक पेंशन हो गई है दुगनी होने के बाद अप्रैल में। और दूसरा उन्होंने बताया कि जो संन्यास ले चुके खिलाड़ी हैं उन्हें केंद्र सरकार और इसके निकायों में खेल कोटा के अंतर्गत सेवा के सेवा का अवसर प्रदान किए जाते हैं कि वो वहां चाहें तो नौकरी करें और ट्रेनिंग दें लोगों को। और संन्यास ले चुके खिलाड़ियों को राष्ट्रीय खेल विकास निधि के अंतर्गत अकादमियां स्थापित करने और कोचिंग सुविधाएं देने के लिए भी सहायता प्रदान की जाती है। तो इसी के साथ जो प्रश्नकाल का आज का अंक है वो यहीं पूरा हो गया है और अगले अंक में एक बार फिर हम तमाम और अतारांकित प्रश्नों की जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए मुझे और अरविंद जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।